हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन करेंगे, लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है, आपको हेल्प करेगा आपके एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ जाता है तो। और, और बहुत चांसेस है कि ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आ सकता है। तो चलिए इस क्वेश्चन को समझते हैं। यहाँ पे पूछ रहा है कि जो accused हो जाए, क्या वो कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड करने के लिए एप्लीकेशन मूव कर सकता है magistrate के सामने अंडर सेक्शन 164 ऑफ crpc। ठीक है, क्वेश्चन समझ आ गया हमें। पेन I think work नहीं कर रहा है, एक मिनट चेक करता हूँ। हाँ जी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, देखो हमें क्वेश्चन समझ आ गया कि क्या पूछ रहा है। आप देखो इसका क्या आंसर होगा कि क्या accused जो होता है वो एप्लीकेशन मूव कर सकता है कन्फेशनल स्टेटमेंट को रिकॉर्ड करने के लिए सेक्शन 164 ऑफ crpc के अंडर magistrate के सामने। तो 164 ऑफ crpc तो हमें पता है कि क्या होता है। तो अब यहाँ पे हमें क्या बताना है, जैसे कि एक केस था Mahabir Singh versus state of Haryana 2001 का, जिसके अंदर क्या हेल्ड हुआ था कि accused person can appear before magistrate for recording his confession, कि भाई accused पर्सन जो है वो अपीयर हो सकता है magistrate के सामने अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट देने के लिए। 164 में भी लिखा हुआ है। It is not necessary that such accused should be produced by the police for recording the confession. और ये भी ज़रूरी नहीं होता कि पुलिस उसको कन्फेशनल स्टेटमेंट के लिए लेके आए, यानी कि वो डायरेक्टली भी कोर्ट के सामने आ सकता है। But it is necessary that such appearance must be in course of the investigation. लेकिन ये जो अपीयरेंस वो देगा ना, जो Confession करेगा, वो कोर्स ऑफ इन्वेस्टिगेशन के अंदर होनी चाहिए, उससे पहले या उससे बाद में नहीं होनी चाहिए। तो इन्वेस्टिगेशन जो चैप्टर 12 के अंदर चल रही हो, ये ज़रूरी है कि वो इन्वेस्टिगेशन चल रही हो। If the magistrate does not know that he is connected in a case for which investigation has been commenced under the provision of chapter 12, it is not permissible for him to record the confession. सीधी सी बात है, अगर magistrate को ये नहीं पता कि मैं इस प्रोसीडिंग से कनेक्टेड हूँ जिसके अंदर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, तो फिर वहाँ पे जो magistrate है वो परमिटेड नहीं है, उसको अलाउड नहीं है कि वहाँ पे वो उसको रिकॉर्ड करे उसकी confessional statement. If any person simply barges into the court and demand the magistrate to record his confession as he is, he has committed a cognizable offense, the course open to magistrate is to inform the police about it. अगर कोई व्यक्ति डायरेक्टली जैसे मान लो कोर्ट में चला जाता है और जज से जाके बोलता है कि मैंने ये क्राइम किया, इसकी आप मेरी कन्फेशनल स्टेटमेंट लिख लो, तो वहाँ पे magistrate जो है डायरेक्टली नहीं करेंगे ऐसा काम। उसके लिए वो क्या करेंगे, पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे कि एक इस तरीके का व्यक्ति है जिसने ये ऑफेंस किया था, कॉग्निजेबल ऑफेंस बोल रहा है, इसकी ये अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराना चाहता है। Then जो पुलिस है, जो नेसेसरी स्टेप्स होते हैं चैप्टर 12 के हिसाब से वो लेगी, जो भी हमें बताए गए हैं, जो crpc के अंदर हम फॉलो करते हैं, ठीक है, इन्वेस्टिगेशन के दौरान। It may possible for the magistrate to record confession if he has reason to believe that investigation has commenced. और फिर magistrate जो है उसके बाद जो है कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकते हैं उनको, अगर ये बिलीव है, रीजन टू बिलीव है कि जो इन्वेस्टिगेशन है वो कमेंस हो चुकी है और जो व्यक्ति आ, उनके सामने अपीयर हो रहा है वो डिमांड कर रहा है कि यहाँ पे मेरी स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाए इस केस के अंदर।
Otherwise the court of magistrate is not a place into which all the sundry and uh, can gate crash and demand the magistrate to record whatever he have self as self incriminatory. ऐसा नहीं कोई भी बस कूद गया कोर्ट के अंदर और जाके जज से बोल रहा है कि मेरी कन्फेशनल स्टेटमेंट कर लो, तो ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो वहाँ पे इंपॉर्टेंट बात हमें क्या समझ आई कि चैप्टर 12 की इन्वेस्टिगेशन जरूर स्टार्ट हो जानी चाहिए, magistrate उससे कनेक्टेड होने चाहिए, तो उस सिचुएशन के अंदर वो कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर सकते होते हैं, अदरवाइज वो नहीं कर सकते होते। तो यही बात हमको यहाँ पे इसने पूछनी चाहिए कि क्या बता रहा है, तो हमको यही आंसर इसके अंदर लिखना है कि किस तरीके से अगर accused जो है वो चाहता है कि उसकी कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड की जाए तो इस, किस तरीके से वो अपनी कन्फेशनल स्टेटमेंट को, अ, कोर्ट के अंदर रिकॉर्ड कर, अ, रिकॉर्ड करवा सकता है कॉम्पिटेंट magistrate के सामने, सेक्शन 164 ऑफ crpc के अंडर। तो I hope आपको ये बात समझ आई हो, छोटी सी बात ही, लेकिन इसका आंसर जो है आपको, अ, टू द पॉइंट लिखना है, क्योंकि ये शॉर्ट नोट के अंदर इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अगर आप टू द पॉइंट इसका आंसर लिखेंगे तो जो भी नंबर है आपको जितने ज़्यादा हो सके उतने ज़्यादा नंबर इसके अंदर मिल पाएंगे। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आप क्लासेस देना चाहते हैं तो ये आपकी स्क्रीन के ऊपर नंबर शेयर हो रहा है 7531000390, इसके ऊपर आप मुझे whatsapp कर सकते हैं और, अ, अपनी judiciary की कोचिंग जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.